हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज के इस लेक्चर में हम करेंगे numerical on gusseted base for a column. तो पिछले लेक्चर में मैंने आपको एक कॉलम बेस का न्यूमेरिकल करवाया था, आज हम करेंगे Gusseted बेस। और वो पिछले वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है, आप जाके देख सकते हो। ये हमारे पास क्वेश्चन गिवन है Gusseted बेस का। Design a gusseted base for a column I S H B three fifty at the rate seven hundred one newton per metre with two plates four fifty into twenty M M carrying a factored load of three thousand six hundred kilo newton. हमको कॉलम गिवन है ये I S H B three fifty और जो कनेक्टेड है दो प्लेट्स से, मतलब कॉलम के एक एंड और दूसरे एंड तरफ दो प्लेट्स लगी हुई हैं, मतलब एक तरफ एक इस तरफ और एक इस तरफ four fifty into twenty M M की थिकनेस की और ये विड्थ है। और फैक्टर्ड लोड जो कॉलम पे आ रहा है वो three thousand six hundred kilo newton का है। The column is to be supported on concrete pedestal built to be built on with M twenty concrete. मतलब जो आपका पेडेस्टल है जो बेस प्लेट के नीचे वो एम ट्वेंटी कॉन्क्रीट का बना है और M twenty four bolts use हो रहे हैं और स्टील की ग्रेड है F E four one ten. तो आपको डिज़ाइन करना है Gusseted बेस। तो डिज़ाइन में बेसिकली हम दो चीज़ निकालते हैं। पहली होती है आपकी size of base plate, means जो बेस प्लेट जिस पे आपका कॉलम रेस्ट करेगा उसकी लेंथ, विड्थ और थिकनेस, ये तीन चीज़ आप निकालेंगे। दूसरी चीज़ होती है आप बोल्टिंग निकालेंगे। बोल्टिंग मतलब आपका जो एंगल होता है जिससे आपका कॉलम और बेस प्लेट कनेक्टेड रहते हैं उसके लिए आप बोल्टिंग करेंगे। विदाउट बोल्टिंग कैसे सपोर्ट ही नहीं रह पाएगा ना कॉलम का, तो बोल्टिंग is necessary. तो बोल्टिंग हम निकालते हैं और साइज़ ऑफ बेस प्लेट, ये दो क्राइटेरिया होता है हमारे डिज़ाइन के। तो एक एक करके हम स्टेप्स देख लेते हैं कैसे क्या हम सॉल्व करते हैं। तो स्टेप फर्स्ट आपकी होती है एरिया ऑफ बेस प्लेट निकालना। Area of base plate means जो बेस प्लेट है उसका एरिया क्या होगा। तो एरिया देख लेते हैं क्या होता है, formula P O upon point four five F C K. P O जहाँ पे आपका फैक्टर्ड लोड है और पॉइंट फाइव एफ सी के आपका बियरिंग स्ट्रेंथ ऑफ कॉन्क्रीट है। तो पी ओ आपको गिवन ही है फैक्टर्ड लोड क्वेश्चन में, फैक्टर्ड लोड यहाँ गिवन है three thousand six hundred into ten की पावर थ्री किलो है था, इसलिए टेन की पावर थ्री हो गया न्यूटन, और एम ट्वेंटी कॉन्क्रीट है। तो एफ सी के क्या होगा ट्वेंटी, जो आगे लिखा हुआ है एम के वही आपकी कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ होती है twenty newton per M M square. और आपको ये ध्यान रखना है कि यहाँ पे आपको फैक्टर्ड ही लेना। अगर क्वेश्चन में आपको वर्किंग लोड गिवन होता तो आप इस वैल्यू को पॉइंट पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करते फैक्टर्ड में कन्वर्ट करने के लिए, तो ये चीज़ आपका ध्यान रखना है। बाकी एरिया क्या हो जाएगा three thousand six hundred into ten की power three newton upon point four five into twenty, तो आपका आएगा four lakh M M square area. अब आपको क्या करना है, सेकेंड स्टेप आपकी सिलेक्ट एंगल। तो हमने एंगल सिलेक्ट किया है जो है I S A Indian standard angle one fifty, one hundred fifteen और फिफ्टीन एम एम थिकनेस। तो ये दो लेग हो गए।
लेग्स की लेंथ है और ये आपकी थिकनेस है। और आपने गसेट प्लेट जो ली है वो है सिक्सटीन एम एम की, क्योंकि विदाउट गसेट प्लेट ये कॉलम मतलब ये जो बेस प्लेट आपकी गसेटेड बेस कहलाएगी ही नहीं। तो गसेट प्लेट इज़ नेसेसरी. तो one sixty M sixteen M M की आपने गसेट प्लेट यूज़ की है और आपने ये एंगल ये यूज़ किया है। तो आप अब सेक नेक्स्ट स्टेप देख लेते हैं। स्टेप थर्ड होती है आपकी मिनिमम विड्थ रिक्वायर्ड, मीन्स जो मिनिमम विड्थ है किसके लिए आप जो सब चीज़ें कनेक्ट करेंगे। जैसे कि मैंने ये रफ डायग्राम बनाया, उसमें आप देख सकते हो आपका कॉलम सबसे ऊपर है थ्री फिफ्टी एम एम का, ये लेंथ है three fifty M M heights, और उसके बाद आपने जो प्लेट्स कनेक्ट की हैं वो है ट्वेंटी एम एम की दोनों तरफ। उसके बाद आपने गसेट प्लेट दोनों तरफ कनेक्ट की है, उसके बाद आपने एंगल कनेक्ट किया है। तो हम देख लेते हैं एक एक करके। पहले बात तो हमने देखा था I S H B three fifty है। अगर आपके पास स्टील टेबल हो, ऐसी स्टील टेबल, तो उसमें आप रोल्ड स्टील सेक्शन खोलेंगे, रोल्ड स्टील बीम्स, जो कि फर्स्ट टेबल वन में पहले ही आ जाता है, उसमें आप ढूंढेंगे I S H B जो आपका ये है वो आप ढूंढेंगे। तो I S H B आपको यहाँ पे ढूंढना है I S H B three fifty. I S H B three fifty आप ढूंढेंगे तो यहाँ पे मिलेगा ये रहा I S H B three fifty. तो आपको इसमें देखना है I S H B three fifty seven hundred ten newton per metre जो वेट है उसका। तो I S H B three fifty ये सिक्स सिक्सटी वन है और ये सेवन हंड्रेड टेन। तो इसमें आपको इसकी हाइट और विड्थ देखनी है। तो जो आपका ये कॉलम है ये हाइट का और ये विड्थ का है, तो देख लो इसमें हाइट कितनी थ्री फिफ्टी, जो I S H B के बाद जो लिखा होता है वही आपका हाइट होती है, तो थ्री फिफ्टी और विड्थ है आपकी टू फिफ्टी। तो इन दो वैल्यूज़ की हमको ज़रूरत पड़ती है, इसके अंदर ज़्यादा कुछ ज़रूरत पड़ती नहीं है। तो आपकी है हाइट थ्री फिफ्टी और विड्थ टू फिफ्टी। तो आपकी हाइट यहाँ से यहाँ तक कितनी हुई three fifty M M. Rough diagram में आप देख लेते हैं, सब हाइट नोट कर लें तो ये थ्री फिफ्टी एम एम। उसके बाद क्वेश्चन में गिवन था कि ट्वेंटी एम एम प्लेट से कनेक्टेड है, ट्वेंटी एम एम प्लेट से कनेक्टेड है दोनों तरफ, तो ट्वेंटी एम एम थिकनेस की यहाँ पे एक, ट्वेंटी एम एम थिकनेस की यहाँ पे एक। उसके बाद आपको गसेट प्लेट लगानी है, तो गसेट प्लेट उसके बाद लगेगी जो कि हमने चूज़ की थी सिक्सटीन एम एम की मानी थी, लेट की थी, तो सिक्सटीन एम एम की यहाँ पे एक, सिक्सटीन एम एम की यहाँ पे। और आपको मैं एक चीज़ बता दूँ, गसेट प्लेट क्या होती है, एक प्लेट होती है to connect columns to beams और बीम्स टू कॉलम्स और columns to base plate etcetera. तो जो हमारे कॉलम या फिर बेस प्लेट को कनेक्ट करती है वो गसेट प्लेट होती है, इतना समझ लो आप। तो सिक्सटीन एम एम की दोनों तरफ, उसके बाद एंगल आपका आएगा, जो कि एंगल जो रहेगा वो जो आपका एंगल का जो लेग रहेगा वो बेस प्लेट से जो कनेक्टेड रहेगा वो आपका स्मॉल लेग रहेगा। मीन्स आपके दो लेग हैं आपके पास, एक लेग है वन हंड्रेड फिफ्टी एम एम का, दूसरा है वन हंड्रेड फिफ्टीन एम एम का। तो जो बड़ा है वो कॉलम से कनेक्टेड रहेगा, मीन्स ये वाला जो है वो कॉलम से कनेक्टेड रहेगा और ये वाला आपका बेस प्लेट से कनेक्टेड रहेगा। तो स्मॉल लेग को आप बेस प्लेट से और बिगर लेग को आप कॉलम से कनेक्ट करेंगे।
तो स्मॉल लेग आपका जो कनेक्टेड है वो ये हुआ वन हंड्रेड फिफ्टीन एम एम का, जो कि यहाँ से यहाँ तक है। और ये शेडेड पोर्शन जो है वो है आपका आउटस्टैंडिंग, जो आपका लेग है जो कॉलम से कनेक्टेड है। मीन्स अगर आपको मैं इसका सेक्शन बताऊँ तो ये कुछ इस तरह दिखता है कि ये जो आपका है कनेक्टेड लेग यहाँ से यहाँ तक हो गया, उसके बाद जो ये लेग है ये कॉलम से कनेक्टेड है, तो ये लेग आपका जो है कितने थिकनेस है इसकी, तो फिफ्टीन एम एम। तो यही यहाँ पे शो कर रहा है कि ये फिफ्टीन एम एम थिकनेस की दोनों तरफ है। तो हम अब देख लेते हैं मिनिमम विड्थ कैसे निकालते हैं हम। तो मिनिमम विड्थ निकालनी है हमको, मीन्स इस कॉलम, इस एंगल के एंड से लेके इस एंगल के एंड तक हमको कितनी मिनिमम विड्थ रिक्वायर्ड होगी, मतलब ये विड्थ हो गई तो कितनी मिनिमम हमको रिक्वायर है वो निकाल रहे हैं हम। तो पहले ये थ्री फिफ्टी हमने जोड़ा, उसके बाद हम जोड़ेंगे इसमें ट्वेंटी एम एम के दो, हम यहाँ से यहाँ तक आ गए तो three fifty plus two into twenty, क्योंकि ट्वेंटी दोनों तरफ हमको चलना है। उसके बाद हमको सिक्सटीन एम एम चलना है यहाँ से यहाँ तक, दो तरफ सिक्सटीन एम एम चलेंगे तो टू इंटू सिक्सटीन। अब हम यहाँ से यहाँ तक की निकाल लिया हमने, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे तो ये एंगल है पूरा दोनों तरफ, और कितने का है तो वन हंड्रेड फिफ्टीन, यहाँ से लेके यहाँ तक वन हंड्रेड फिफ्टीन है, मैं आपको पहले ही बताया था। तो दो वन हंड्रेड फिफ्टीन के, तो सबसे पहले थ्री फिफ्टी, उसके बाद ट्वेंटी के दो, उसके बाद सिक्सटीन के दो, उसके बाद वन हंड्रेड फिफ्टीन के दो। तो यहाँ से लेके हमने यहाँ तक मिनिमम विड्थ निकाली जो आई six fifty two M M. तो आपको ये तो मिनिमम विड्थ हो गई। अब आपको ऐसा थोड़ी है कि इतनी विड्थ की आपको प्लेट डिज़ाइन करनी है, तो उससे आपको बढ़ा के लेनी पड़ेगी कुछ, तो आप ले लो सिक्स फिफ्टी टू आ रहा है तो आप seven hundred M M M ले लो, आप चाहो तो ज़्यादा भी ले सकते हैं ऐसे, लेकिन सेवन हंड्रेड इन सफिशिएंट है। तो आपकी विड्थ आ गई सेवन हंड्रेड एम एम। उसके बाद आप स्टेप फोर्थ देखें तो स्टेप फोर्थ होती है आपकी लेंथ रिक्वायर्ड। लेंथ आपने विड्थ निकाल ली, अब लेंथ में तो निकालेंगे तभी तो आ, आपकी साइज़ ऑफ बेस प्लेट आएगी। तो लेंथ हो गई ये और आपकी विड्थ हो गई ये, तो विड्थ आपने निकाली सेवन हंड्रेड एम एम। अब लेंथ क्या होगी, तो आपने बेसिक फार्मूला पढ़ रखा होगा, एरिया क्या होता है, लेंथ मल्टीप्लाई विड्थ। तो लेंथ क्या होगा, एरिया अपॉन विड्थ, तो एरिया अपॉन विड्थ होगा। तो एरिया तो आपने निकाल ही रखा है, आपने स्टेप फर्स्ट में एरिया निकाला था, ध्यान हो आपको, तो four lakh M M square, तो फोर लाख यहाँ ऊपर लिखा, उसके बाद नीचे विड्थ कितनी निकाली आपने, सेवन हंड्रेड एम एम की, ये वाली जो है, तो सेवन हंड्रेड, तो फाइव सेवेंटी वन आया। अब आपको ये तो लेनी नहीं है, इससे ज़्यादा ही लेंगे आप कुछ, तो ले लो आप सिक्स हंड्रेड एम एम की। तो आपने कुछ बढ़ा के ले लिए। अब आपकी बेस प्लेट जो आई वो आई seven hundred into six hundred M M, ये आपने डिज़ाइन की है। तो सेवन हंड्रेड आपकी विड्थ है और सिक्स हंड्रेड आपकी लेंथ हो गई है, और ये सेवन हंड्रेड और ये सिक्स हंड्रेड, तो ये आपने निकाली। उसके बाद आपने नया एरिया निकालना है, ये तो हो गया पुराना एरिया है ना। अब आपने जो अलग अलग लेंथ लेंथ और विड्थ निकाली है उससे आप एरिया निकालेंगे, तो एरिया क्या होगा, दोनों का मल्टीप्लिकेशन ही होगा। एरिया होता है आपका लेंथ मल्टीप्लाई विड्थ, तो लेंथ आ रही है सेवन हंड्रेड, विड्थ आ रही सिक्स हंड्रेड, दोनों को मल्टीप्लाई किया तो आपका एरिया आया फोर लाख ट्वेंटी थाउजेंड, जो कि इस वाले एरिया से बढ़कर ही होगा क्योंकि हमको ज़्यादा लेना पड़ेगा ना सेफ्टी के लिए।
तो एरिया फोर लाख ट्वेंटी थाउजेंड हो गया। अब आप अगले स्टेप पे आएँ तो स्टेप फिफ्थ आपकी बोलती है आपको बेस प्रेशर निकालना है। बेस प्रेशर मीन्स नीचे से जो कंक्रीट्स में, मतलब कंक्रीट के नीचे से जो प्रेशर आएगा वो, तो वो क्या होगा, W U P U upon A. P U क्या है, फैक्टर्ड लोड, और ए आपका एरिया जो कि अब आपने डिज़ाइन के बाद निकाला है। डिज़ाइन के बाद मीन्स ये लेंथ और विड्थ के बाद जो आपने एरिया निकाला है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके वो एरिया है। तो आपने एरिया निकाला W P U upon A, तो एरिया आपका four lakh twenty thousand, P U आपका फैक्टर लोड गिवन ही आपको क्वेश्चन में थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, तो ये three thousand six hundred ten की पावर थ्री अपॉन एरिया है seven hundred into six hundred या फिर फोर लाख ट्वेंटी थाउजेंड, तो ये आपका निकल के आएगा eight point five seven newton per M M square base pressure. उसके बाद आपको दो मोमेंट्स निकालने पड़ेंगे, जो बेस से जो दो मोमेंट्स लगेंगे आपकी बेस प्लेट के ऊपर, एक होगा एम एक्स एक्स और दूसरा होगा एम वाई वाई। तो एम एक्स एक्स का फॉर्मूला मैंने आपको ये बॉक्स में बना ही रखा है, W U A square upon two. तो डब्ल्यू यू जहाँ पे बेस प्रेशर है और M Y Y W U multiply B minus two X का whole square upon eight minus W U X square by two. यहाँ पे डब्ल्यू यू बेस प्रेशर है और विड्थ भी जो आपकी विड्थ है, और यहाँ पे आपको दो ही चीज़ नहीं दिख रही होंगी, एक तो ए दिख रहा होगा नया और एक एक्स दिख रहा होगा। तो ये आपके जो है सेक्शन की डिस्टेंस है from edge of the angle. अब आपको मैं डायग्राम में दिखाऊं तो ये एज ऑफ प्लेट है आपकी, ठीक है, और ये आपकी दो सेक्शन हैं जो कि एक्स और ए है। तो एक सेक्शन जो आपका मतलब क्रिटिकल सेक्शन है जहाँ पे आपका कॉलम लाइकली टू ब्रेक है बेस प्रेशर की वजह से, तो आप देख लें, मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप इस डायग्राम से आपको बताऊँ मैं कि यह आपका कॉलम का एकदम ले गया ना, तो यहाँ तक डिस्टेंस जो है वो एक्स होती है आपकी, कहाँ से लेके, आपके बेस प्लेट की एंड से लेके इस कॉलम के यहाँ तक, मतलब जहाँ पे कॉलम एंड हो रहा है आपका। और ए क्या होता है, इस बेस प्लेट के एंड से लेके इस कॉलम के, मतलब लेग को अगर आप छोड़ दो, मतलब ये विड्थ अगर छोड़, थिकनेस आप छोड़ दो, तो ये हो गया आपका ए। मतलब इस पॉइंट से, दोनों पॉइंट से आपका क्रिटिकल सेक्शन आ रहा है, मीन्स ये बेस प्लेट आपकी लाइकली टू यहाँ से शीयर हो सकती है, है ना, यहाँ बेंडिंग के कारण या फिर कुछ भी। तो आप देख लें, आ, तो ए आप निकालेंगे। अब आप ए, मैंने आपको बताया ये रफ डायग्राम बनाया था, इससे आप ए निकालेंगे। तो ए क्या है, इस यहाँ से लेके एंड से लेके इस एंगल के यहाँ तक आपको थिकनेस नहीं इंक्लूड करनी है इसके अंदर। तो आप ए कैसे निकालेंगे, तो देखें आप, पहले आपकी विड्थ क्या है टोटल सेवन हंड्रेड, आपने सेवन हंड्रेड विड्थ निकाली यहाँ से यहाँ तक। अब आपको देखना इसमें से माइनस करेंगे आप थ्री फिफ्टी, इसमें से आप थ्री फिफ्टी माइनस करेंगे, फिर आप ट्वेंटी के two minus, two into twenty minus करेंगे, फिर आप करेंगे टू इंटू सिक्सटीन, उसके बाद फाइनली आप टू इंटू फिफ्टीन माइनस करेंगे।
तो कैसे निकाल रहे हैं हम, ए निकाल रहे हैं, देखिए यहाँ मैथमेटिकल कैलकुलेशन है और कुछ नहीं है। यहाँ से यहाँ तक हमको मालूम है, हमको निकालनी है ये डिस्टेंस। ये वाली डिस्टेंस निकालने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले इस लेंथ में से ये लेंथ माइनस करके उसको डिवाइड बाई टू कर देंगे। तो ये लेंथ सेवन हंड्रेड है, तो seven hundred minus three fifty, पहला थ्री फिफ्टी माइनस किया, उसके बाद टू इंटू ट्वेंटी के माइनस किए, ये डिस्टेंस आ गई। उसके बाद टू इंटू सिक्सटीन के माइनस किए, यहाँ से यहाँ तक आ गए हम। उसके बाद टू इंटू फिफ्टीन की ये मतलब ये जो थिकनेस है वो यहाँ से यहाँ तक आ गए हम। अब आप इसका माइनस कर देंगे, उसको डिवाइड बाई टू करेंगे तो हमका ए आ जाएगा। ए मतलब यहाँ से यहाँ तक की लेंथ आ जाएगी हमारी, तो वो आएगी one twenty four M M. तो एम एक्स एक्स आपका आ जाएगा W U A square upon two, eight point five seven multiply one twenty four square upon two, जो कि आएगा sixty five thousand eight hundred eighty six point one six newton M M. आपको मालूम चल ही गया होगा ए कौन सा सेक्शन है, जो आपके आ, एंगल है उसकी थिकनेस को अगर आप छोड़ के जो सेक्शन ले वो वाला आपका ए सेक्शन है। एक और बार मैं बता देता हूँ आपको ए सेक्शन कौन सा आपका, जो ये एंगल है उसकी ये थिकनेस अगर आप लीव करें तो ये वाला आपका इस बेस प्लेट के एंड से यहाँ तक ए है, और इस बेस प्लेट के एंड से अगर आप पूरा एंगल इंक्लूड करें तो वो आपका एक्स सेक्शन हो गया। ये हमारे दो क्रिटिकल सेक्शन होते हैं। उसके बाद आपने ए निकाल लिया सिंपल मैथमेटिकल कैलकुलेशन से, और एम एक्स एक्स निकालेंगे, आ, निकाल दिया हमने एम एक्स एक्स। उसके बाद हम निकालेंगे एक्स, जो कि एम वाई वाई के लिए एक्स निकालना पड़ेगा। तो एक्स क्या होता है वो देख लेते हैं हम। तो एक्स होता है, मैं आपको बता ही रखा है, एक्स प्लेट के एंड से लेके एंगल जहाँ पे फिनिश हो रहा है आपका, तो ये इजीली निकल जाएगा। सेम चीज़ इसमें भी करेंगे हम, इसमें भी फार्मूला मैंने डेवलप कर लिया है, मतलब कि B minus minimum width upon two करो, उसमें एंगल एक जोड़ दो। तो कैसे, बी मतलब जो आपकी विड्थ है कितनी आई, seven hundred M M, seven hundred minus minimum width कितनी निकाली थी आपने, सिक्स फिफ्टी टू। तो सेवन हंड्रेड में से सिक्स फिफ्टी टू मतलब कि सेवन हंड्रेड ये टोटल, इसमें से आपने क्या माइनस किया, ये माइनस किया, तो सेवन हंड्रेड में से ये माइनस किया तो आपके ये दो पार्ट आ गए, उसको डिवाइड बाई टू करेंगे तो ये सिंगल पार्ट आएगा। उसके बाद आप ये एंगल लेग जोड़ देंगे तो आ जाएगा, तो क्या आएगा, seven hundred minus six fifty two upon two plus one hundred fifty. तो आप इस पॉइंट पर आ जाएंगे, इस सेक्शन पर आ जाएंगे, ये एक्स वाले पे, यह आएगा आपका X one thirty nine M M. तो एम वाई वाई आप निकाल लेंगे W U into B minus two X का whole square upon eight minus W U X square upon two. तो आपका निकल के आएगा eight point five seven into seven hundred minus twenty into one thirty nine का होल स्क्वायर, बी है ना, माइनस टू इंटू एक्स है, तो two into one thirty nine X square upon eight minus eight point five seven X square upon two है, तो one thirty nine square upon two. M Y Y आ गया आपका, अ, One lakh seven thousand nine hundred eighty two newton M M. तो आपको अब निकालना है डिज़ाइन मोमेंट। अब आपने दो मोमेंट निकाल लिए, एम एक्स एक्स निकाल लिया आपने, एम वाई वाई निकाल लिया। अब आपको डिज़ाइन मोमेंट निकालना है जो कि होगा M maximum M X X and M Y Y. तो आपका दोनों में मैक्सिमम कौन सा आ रहा है, ये या फिर ये? ये वाला वैसे ही मैक्सिमम दिख रहा है वन लाख सेवन थाउजेंड है। तो ये आपका डिज़ाइन मोमेंट हो गया। इससे आप बेस प्लेट की थिकनेस निकालेंगे। तो equating moment of resistance to design moment, तो मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस जो मिलेगा प्लेट को वो ये होगा one point two F I upon gamma M O T square upon six, जहाँ पे gamma M O partial safety factor है, आपकी कोड बुक में पेज नंबर थर्टी पे गिवन है ये। तो इसकी वैल्यू वन पॉइंट वन जीरो और इसको इक्वेट करेंगे हम डिज़ाइन मोमेंट से जो कि हमारा एम वाई वाई है। तो ये आपका आ जाएगा one point two multiply two fifty, F I आपका टू फिफ्टी है, जो आपका क्वेश्चन में आपको गिवन था F E four one zero, ये एफ यू हो गया आपका, और ये एफ वाई हो गया टू फिफ्टी जो ब्रैकेट में, तो F Y two fifty T square thickness square upon one point one zero gamma M O multiply six is equal to one zero seven nine eight two. अब आप टी स्क्वायर की वैल्यू निकालेंगे तो आएगी आपकी finally forty eight point seven four. अब आपको इसको थोड़ा सा इंक्रीज़ करके लेना, जैसे आपने लेंथ और विड्थ इंक्रीज़ करके ली थी, इसको ज़्यादा इंक्रीज़ नहीं करेंगे हम, तो अप्रोक्सीमेटली फिफ्टी, आप सिक्सटी भी ले सकते हैं। तो T is equal to fifty M M approximately. तो ये आपकी थिकनेस भी आ गई, मतलब आपने एक क्राइटेरिया तो कंप्लीट कर लिया कि size of base plate design कर ली। अब आपको बोल्टिंग डिज़ाइन करनी है, तो साइज़ ऑफ बेस प्लेट आपकी क्या निकल के आई, तो साइज़ ऑफ बेस प्लेट आपकी आई seven hundred into six hundred into fifty M M. ये आपने ये जो निकाली थी उसके बाद आपने थिकनेस निकाल ली, तो सेवन हंड्रेड विड्थ, ये लेंथ और ये थिकनेस। अब आप कनेक्शन निकालेंगे, बोल्टिंग करेंगे हम, तो bolting is done for fifty percent of load. तो यहाँ पे एक गिवन है कि बोल्टिंग जो हम करते हैं वो फिफ्टी परसेंट लोड के लिए करते हैं। तो जो लोड आ रहा है, मीन्स आपका जो कॉलम पे लोड आ रहा है, ऊपर से फैक्टर्ड लोड ये आ रहा है थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का, उसकी फिफ्टी परसेंट पे करते हैं हम। तो फिफ्टी परसेंट पे क्यों करते हैं, क्योंकि देखो आप अगर आप ध्यान से देखें, आपकी बेस प्लेट है, ये आपका एंगल है और ये आपका कॉलम कनेक्टेड है, ये Gusseted प्लेट मान लो। तो जो आपका कॉलम होता है ना उसको हम लिफ्टेड रखते हैं, मतलब हवा में रखते हैं। तो ये हवा में रखते हैं, इसके लिए ही हम इसको फिफ्टी परसेंट लोड के लिए डिज़ाइन करते हैं। अगर ये कनेक्टेड होता, मतलब ये टच होता है इससे, तो हम हंड्रेड परसेंट लोड के लिए करते हैं। तो ये अगर ये लिफ्टेड है एयर के अंदर, मतलब ये हवा में उठा हुआ है, इसीलिए हम फिफ्टी परसेंट लोड के लिए डिज़ाइन करेंगे। तो फिफ्टी परसेंट लोड के लिए फिफ्टी अपॉन हंड्रेड इंटू जो आपका लोड आ रहा था three thousand six hundred twenty power three, तो ये eighteen hundred into twenty power three newton के लिए हम डिज़ाइन करेंगे। पर अब आप देखें लोड पर एंगल, क्योंकि देखो आप बोल्टिंग इस तरफ और इस तरफ दोनों तरफ करेंगे, आपकी बोल्टिंग जो होगी वो इस एंगल के लिए भी और इस एंगल के अलग अलग होगी। तो लोड एक एंगल पे कितना आएगा, पहले आपने फिफ्टी परसेंट किया, ये टोटल लोड के लिए आप डिज़ाइन करेंगे, उसके बाद आपको देखना है कि एक एंगल पे कितना लोड आएगा, तो डिवाइड बाई टू कर दो, तो एटीन हंड्रेड इंटू टेन की पावर थ्री अपॉइंट टू, तो नाइन हंड्रेड इंटू टेन की पावर थ्री, जो कि होगा आपका डिज़ाइन लोड। ये आपका एक्चुअल डिज़ाइन लोड है एक तरफ की बोल्टिंग के लिए। तो एक तरफ की बोल्टिंग के लिए आप डिज़ाइन करेंगे तो आपको बोल्ट्स निकालने हैं, आप बोल्ट की स्ट्रेंथ निकालनी होगी इसके लिए आपको। तो बोल्ट की स्ट्रेंथ आप दो तरीके से निकाल सकते हो। पहले तो है शीयर के अंदर, तो शीयर के अंदर पेज नंबर सेवेंटी फाइव पे आपका फॉर्मूला गिवन है कोड बुक के अंदर। पेज नंबर सेवेंटी फाइव आप ओपन करेंगे, आपका यहाँ पे गिवन है shear capacity of bolt, V D S B given है, V N S B upon gamma M B है, वी एन एस बी की वैल्यू है। और बियरिंग कैपेसिटी का भी फॉर्मूला यहाँ पे गिवन है, बियरिंग कैपेसिटी है V V N P B two point five K D T F U. तो हम इसके लिए कर लेते हैं। तो शीयर के लिए हम निकालेंगे सबसे पहले, क्योंकि हम बोल्टिंग कर रहे हैं तो हमको बोल्ट्स की दो वैल्यू निकालनी पड़ेंगी। पहली वी डी एस बी, तो V N S B upon gamma M B, जहाँ पे वी एन एस बी का formula F U upon gamma M B into root three N N N B plus N S S B. अब एम ट्वेंटी फोर बोल्ट्स है तो डायमीटर ऑफ बोल्ट क्या होगा, तो twenty four M M D होगा। तो एन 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 बी और N S S B, since it is a lap joint, क्योंकि देखो आपका जो कनेक्शन है वो लैब है। लैब कैसे मतलब आप इस तरह से कनेक्ट कर रहे हो एक प्लेट के ऊपर दूसरी प्लेट, तो ये लैब जॉइंट है। तो इसके अंदर आपका एक प्लेन, एक नंबर ऑफ शेयर प्लेन आपका शैंक में नहीं मिलेगा, आपको सिर्फ थ्रेडेड पार्ट में ही एक शेयर प्लेन मिलेगा। तो आपको थ्रेडेड पार्ट में शेयर प्लेन मिलेगा, ना कि आपको शैंक पार्ट में नहीं मिलेगा। तो एन एस ज़ीरो लेना है आपको और एन एन वन लेना है। तो एन बी क्या होगा, point seven eight pi by four times D square, और ये तो वैसे ही ज़ीरो है तो ये ज़ीरो हो जाएगा पूरा। तो four hundred ten upon one point two five जो कि गामा एम बी की वैल्यू होती है, partial safety factor page number thirty code के अंदर रूट थ्री, और एफ यू आपको मालूम ही है फोर वन ज़ीरो होता है, और N N one into point seven eight, ये थ्रेडेड पोर्शन का एरिया है जो कि कम होता है इसलिए पॉइंट सेवन एट करा आपने, pi by four times D square means diameter of bolt का स्क्वायर टू ट्वेंटी फोर का स्क्वायर, और आप वी डी एस बी आपका फाइनली निकल के आएगा six six eight two two point one zero newton. तो आपने एक वी डी एस बी निकाल लिया डिज़ाइन में, अब आप बेयरिंग में निकालेंगे तो बेयरिंग में भी फॉर्मूला आपको बता ही दिया था मैंने, वी डी बी बी का V N P B upon gamma M B. ये तो सेफ्टी फैक्टर से डिवाइड किया है, नॉमिनल क्या है तो two point five K D T F U upon gamma M B. तो और के बी की वैल्यू जहाँ पे क्या होती है, E upon three D naught. इसका भी अगर आपको पेज नंबर में बताया था सेवेंटी फाइव पे ये रहा वी एन पी बी का फार्मूला। तो आप के बी की वैल्यू होती है E upon three D naught. अब आपको मैं बता दूं कि डी आपका डायमीटर ऑफ बोल्ट गिवन था आपको ट्वेंटी फोर, तो डायमीटर ऑफ होल क्या होगा, तो डी प्लस टू करेंगे तो आपका डायमीटर ऑफ होल आ जाएगा, means twenty four plus two, तो डायमीटर ऑफ होल आया ट्वेंटी सिक्स एम एम। और आपकी एस एंड डिस्टेंस गिवन है फोर्टी, आपने निकाली है फोर्टी, कैसे निकाली, क्योंकि देखो आपका कोड, कोड में प्रोविज़न है, आपको के बी निकालने के लिए ई निकालना है। के बी क्या होता है, ये के बी है आपका E upon three D naught. वैसे तो के बी की चार वैल्यूज़ होती हैं, वैसे तो के बी की है E upon three D naught, P upon three D naught minus point two five, F U B upon F U और वन। तो सबसे लीस्ट जो मैक्सिमम टाइम्स निकल के आती है वो होती है E upon three D naught. तो हम अगर direct E upon three D naught से निकाल लें तो वैसे ही हमारा आंसर आ जाएगा। तो E upon three D naught किया, यहाँ पे ई की ज़रूरत पड़ेगी हमको, तो ई निकालने के लिए हम एंड डिस्टेंस, तो वो पेज नंबर सेवेंटी फोर खोलेंगे हम। यहाँ पे पेज नंबर सेवेंटी फोर पे आपको गिवन है कि the minimum edge and end distance from the centre of any hole shall be taken as one point five times. ये वाला नहीं, ये वाला होल शेयर्ड और हैंड फ्लेम कट एजेस के लिए वन पॉइंट फाइव टाइम्स, तो hole diameter in case of rolled, हमारा रोल्ड है ना, तो वन पॉइंट फाइव टाइम्स है, one point five times the diameter, hole of hole diameter. तो ई क्या होगा, one point five times D O, ये मिनिमम है, तो वन पॉइंट फाइव टाइम्स twenty six किया हमने डायमीटर ऑफ होल, तो आया थर्टी नाइन, अप्रोक्सीमेटली फोर्टी एम एम। तो एस एंड डिस्टेंस आपकी आई फोर्टी एम एम। तो ये E upon three D naught करेंगे आप, forty upon three into twenty six, तो के बी निकल के आएगा पॉइंट फाइव वन। तो आपने टू पॉइंट फाइव के बी निकाल लिया, डी मालूम है आपको, टी थिकनेस है ये। अब ये थिकनेस किसकी है, बेस प्लेट की थिकनेस है या फिर एंगल की, तो ये आपको ध्यान रखना है, ये एंगल थिकनेस है, टी होती है fifteen M M angle thickness, ना कि बेस प्लेट। तो two point five point five one multiply twenty four multiply fifteen multiply four one zero जो एफ यू है अपॉन वन पॉइंट टू फाइव, तो वी डी पी भी आपकी निकल के आएगी डिज़ाइन में one fifty point five five two kilo newton. तो अब आपको देखना है कि, आ, न्यूटन में कन्वर्ट करें तो one, one five zero five five two newton. आपको देखना दोनों में लीस्ट कौन सी है, वी डी एस भी लीस्ट है यहाँ, वी डी पी भी लीस्ट है, वो आपकी होएगी बोल्ट वैल्यू या स्ट्रेंथ ऑफ बोल्ट। तो minimum of V D S B और वी टी पी भी किया तो आया V D S B minimum आया, ये वाला आपका मिनिमम है, तो ये आपकी डिज़ाइन वैल्यू है। बोल्ट की डिज़ाइन वैल्यू आई six six eight point two two point one zero newton. तो नंबर ऑफ बोल्ट्स निकालने के लिए आपका फॉर्मूला होता है design load upon strength of bolt. जो आपने strength of bolt V D S B और वी डी पी बी से निकाला उसको डिज़ाइन लोड से डिवाइड कर, मतलब उस डिज़ाइन लोड में उसका डिवाइड कर देंगे हम। तो डिज़ाइन लोड हमारा क्वेश्चन में हमने वैसे ही निकाल लिया था कि डिज़ाइन लोड हम कितना लेंगे, नाइन हंड्रेड इंटू टेन की पावर थ्री, तो nine hundred ten की power three upon six six eight two two point one zero.
तो हमारा ये तो हमारा निकल के आएगा thirteen point four six approximately. हम मान लेंगे कि सिक्सटीन बोल्ट्स कनेक्टेड हैं, थ्री एक्स्ट्रा ले लेंगे हम, क्योंकि हमको इवन नंबर ऑफ चाहिए, ऑड नंबर नहीं, इवन नंबर रहेंगे तो सही रहेगा, तो थ्री एक्स्ट्रा ले लिया। उसके बाद हमको एक डायग्राम इसका ड्रॉ करना है कि कैसे ये कनेक्टेड रहेंगी। तो पहले तो ये हो गया आपका कॉलम, उसके बाद ये आपकी होती गसेट प्लेट, और ये गसेट प्लेट कनेक्टेड है। उसके बाद ये आपको जो दिख रहा है ये एंगल है आपका, यहाँ से लेके ये आपका एंगल है, और ये जो है ये प्लेट, ये जो आपको दिख रहा है इसका ये वाला लेग है, आउटस्टैंडिंग लेग। तो ये आपको आउटस्टैंडिंग लेग दिख रहा है, तो ये आपका कॉलम हो गया और आपके बोल्ट्स कनेक्टेड है। तो वन साइड कितने बोल्ट्स लगाने हैं आपको, सिक्सटीन बोल्ट्स। तो ये one two three four five six seven eight करके सिक्सटीन बोल्ट्स हमने लगा दिए, जहाँ पे एट हमने लगाए हैं गसेट प्लेट और कॉलम में, और आपने एट लगाए हैं एंगल गसेट प्लेट और कॉलम को कनेक्ट करने के लिए। और ये आपका बेस प्लेट ये एंगल हो गया, और ये कंक्रीट पेडेस्टल हो गया। उसके बाद आप देख लें, सेक्शन देख लेते हैं इसका, तो ये आपका एंगल कनेक्टेड है, ये बोल्ट्स लगे हुए हैं। उसके बाद ये आपकी प्लेट है, ये गसेट प्लेट है, और ये एंगल गिवन है, और ये कंक्रीट बेस प्लेट आपकी, और ये कंक्रीट पेडेस्टल। तो ये था आज का मेरा question on gusseted base for a column. अगर आपको इसमें कुछ भी समझ ना आया हो तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल पे अगर आप नए हो तो सब्सक्राइब करना, और तब तक के लिए हम अगली वीडियो में मिलते हैं आपसे। Thank you.